हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपके लिए अपने चैनल पर एक नए प्रोजेक्ट के साथ। दोस्तों आज का प्रोजेक्ट जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत चलन में है। आपको मैं सिर्फ इतना बताऊंगा, Ludo, आप समझ गए होंगे क्या कह रहा हूँ मैं, लूडो किंग, ठीक है ना। लूडो किंग जैसा ही प्रोजेक्ट है, सेम टू सेम आपको मैं फ्री में दे रहा हूँ। सिर्फ आप मेरी वीडियो लास्ट तक देखिए और क्लिक करिए इस वीडियो को, लाइक क्लिक करिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों एक बार मैं आपको इसका इंटरफेस दिखा देता हूँ, सारा यू आई कैसे कैसे है, ठीक है ना। तो ये आइकन है आपका, ठीक है ना। इसको क्लिक करें और क्लिक करने के बाद ये साउंड आएगा एक, ठीक है ना। ये वन प्लेयर है, ये प्लेयर्स हैं सारे, ठीक है ना। अगर आपको यहाँ से चेंजेस करना हो तो यहाँ से चेंज हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको कंप्यूटर के साथ खेलना है, ठीक है ना। मैं आपको सिर्फ जल्दी जल्दी दिखाऊंगा। नीचे बैनर ऐड है, आपको कमाई भी करने के लिए देगा, ठीक है ना। और इसके अलावा आपके पास ये साउंड है, आप साउंड को बंद भी कर सकते हो, ठीक है। और ये साउंड से क्लिक क्लिक की जो आवाज़ आ रही है वो भी बंद कर सकते हो, लेकिन वो मैं चालू रखूँगा, साउंड बंद कर देता हूँ, ठीक है ना। और इसको फिर से क्लिक करेंगे तो ये आ गया। ये प्लेयर वन पे क्लिक करता हूँ मैं, तो इस पर नाम लिखने के लिए आएगा, जैसे कि मैं लिख देता हूँ अपना नाम, ओके, ठीक है, ये आ गया। और मैं स्टार्ट पे क्लिक करता हूँ, ये आपके पास एक इंटरेस्टियल ऐड आ गया, ठीक है ना। ये आपको कमाई देगा, आप ऐड लगा लेना अपना। और ये आपका लूडो किंग है, ठीक है ना। जैसे कि मैं स्टार्ट करता हूँ, ये देखिए मेरा आ गया, पहले पे ही सिक्स आ गया, ये देखिए, ये देखिए, ठीक है ना। तो ये आपका पूरा ऐप है। और इसमें एक अच्छी बात है, आप यहाँ से पॉज कर दोगे ना, ऊपर छोटा सा साइन है पॉज का, इस पर क्लिक कर दोगे तो ये पूछेगा कि पॉज रखना है, आप येस कर दोगे ना, और नेक्स्ट टाइम फिर खोलोगे तो ये आपको यहीं से मिलेगी गेम, ठीक है ना। तो चलिए मैं बंद करता हूँ इसको और आपको एडिट कैसे करना है दिखाता हूँ ये प्रोजेक्ट, ठीक है ना। दोस्तों अब मैं अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पर हूँ, चलिए शुरू करते हैं टाइम वेस्ट ना करते हुए। सबसे पहले आपको एक काम करना होगा, फर्स्ट स्टेप होगा इसका, आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर एक लिंक दिख रहा होगा इसी फाइल का, ये प्रोजेक्ट का, तो इसमें आप डाउनलोड कर लीजिए। क्लिक करने के बाद आपके पास ऐसी जिप फाइल आ जाएगी, ठीक है ना। जिप फाइल आने के बाद आप इसको अनजिप कर लीजिए, जैसे कि मैं कर रहा हूँ। अनजिप आपका एक मिनट में हो जाएगी, ठीक है ना, एक मिनट से भी कम वक्त में। ये हो गई मेरी अनजिप। आपको ये फोल्डर ओपन करना है, इसके अंदर और भी कई फोल्डर और फाइल्स मिलेंगी। आपको किसी को कुछ नहीं करना, सब सिर्फ पहले वाले को देखना है, एंड्रॉयड अंडरस्कोर Ludo, ठीक है ना। इस पर क्लिक करना और देख लेना ये प्रोजेक्ट है, ठीक है ना। आप इसको कॉपी या कट करके वहाँ पर ले जाइए जो आपके पहले से भी प्रोजेक्ट रखे हों, या फिर यहाँ भी छोड़ सकते हो, ठीक है ना। तो मैं कॉपी कर लेता हूँ इसको, ठीक है, और मैं बाहर ले लेता हूँ इसको, यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ।
दोस्तों इसी नाम का एंड्रॉयड LUDO का नाम का पहले से एक फोल्डर है, लेकिन ये एंड्रॉयड सॉरी एंड्रॉयड स्पेस है इसके अंदर बीच में, और फिर LUDO है। तो मेरा जो प्रोजेक्ट है जो मैंने बाहर अब कॉपी किया है पेस्ट, उसमें स्पेस नहीं है, ये पहचान है। अब मैं क्या करूँगा ना, इस वाले प्रोजेक्ट को खोलूँगा जो अंडरस्कोर वाला है, ठीक है ना। अब सबसे पहले हम एंड्रॉयड स्टूडियो ओपन कर लेते हैं, ठीक है ना। ये रहा, मैंने पहले से ओपन किया हुआ है। अब इसमें ये वाला ऑप्शन चूज़ करना, open an existing Android Studio project, ठीक है ना। या तो ये वाला कर लेना या फिर इंपोर्ट प्रोजेक्ट। मैं ये पहले वाला कर लेता हूँ, ओपन एंड एग्जिस्टिंग, ठीक है। अब इसमें ये वाला चूज़ कर लेना जहाँ पर आपका प्रोजेक्ट रखा है, और मेरा है प्रोजेक्ट यहाँ पर, ये रहा एंड्रॉयड अंडरस्कोर LUDO, ठीक है ना। इसको ओके कर देना। आपका ओके करते ही ये ओपन होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है ना। जैसे कि ये आपको दिख रहा होगा प्रोग्रेस बार चलता हुआ, ये ओपन हो रहा है। ये टाइम ले सकता है। और हाँ, इसके लिए नेट ज़रूर ऑन रखना, एक्टिव थोड़ा सही रखोगे तो थोड़ा जल्दी होगा ओपन, अदरवाइज़ फाइल्स डाउनलोड करने के लिए थोड़ा लेट भी हो सकता है अगर स्लो इंटरनेट हुआ तो, ठीक है ना। कोई एरर आएगी तो मैं ज़रूर दिखाऊंगा ओपन होते में। ये ज़रूरी नहीं कि मेरे में मेरे इसमें एरर नहीं आई तो आपके में भी नहीं आएगी, और ये भी ज़रूरी नहीं कि मेरे में आई तो आपके में भी ज़रूर आएगी, ऐसा ज़रूरी नहीं है, दोनों ही, ठीक है ना। वो एंड्रॉयड स्टूडियो के फाइल्स भी हो सकती हैं, ज़रूरी नहीं है प्रोजेक्ट की एरर हो, वो भी देख लेते हैं। दोस्तों कोई एरर नहीं आई मेरे में तो यही ज़रूरी नहीं है लेकिन कि आपके में भी ना आए, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। चलिए सबसे पहले हम क्या करते हैं इसमें एडिट करने के लिए, ये तो ओपन हो गया, ठीक है ना। अब सबसे पहले हम इसका पैकेज नेम चेंज करेंगे। पैकेज नेम मतलब इसकी आईडी, ठीक है ना। क्या करेंगे हम इसके पैकेज नेम को चेंज करने के लिए, सबसे पहले इसमें जाएंगे, कहाँ गया, जावा के अंदर, और जावा के अंदर ये आपका ये वाला जो फोल्डर है ना, ये कॉम कंपनी गेम, इस ये पैकेज नेम है, इसको चेंज करने है। इसको चेंज करने के लिए गियर आइकन पर क्लिक करेंगे, ये सेटिंग वाला आइकन, और इस पर क्लिक करने के बाद सेकंड वाला जो राइट का टिक है इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करते ही क्या होगा, ये तीनों कॉम, कंपनी और गेम तीनों अलग अलग हो जाएंगे। देखिए जैसे कि अब हो गए। अब क्या कॉम को चेंज करना है तो कॉम को चेंज कर सकते हो, जैसे मैं कंपनी को चेंज कर रहा हूँ, राइट क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करने के बाद रिफैक्टर, रीनेम, और यहाँ कुछ कुछ भी नाम दे दीजिए, जैसे कि मैं दे देता हूँ F A R Z I C O D, Farzi code, अपना चैनल का नाम, ठीक है ना। रिफैक्टर कर दीजिए, आप अपने हिसाब से कोई भी नेम दे दीजिए, लेकिन यूनिक नेम देना। जो पहले ये देखिए ये ऑप्शन पूछेगा do refactor, yes कर देना क्लिक करने के बाद, ठीक है ना। ये हो गया चेंज, ये देखिए कॉम और Farzi Code. इसी तरह से गेम को चेंज कर लीजिए, राइट क्लिक करके।
ये मैं इसलिए चेंज कर रहा हूँ कि do refactor कर देना, इसलिए चेंज कर रहा हूँ क्योंकि मस्ट है। अगर इस पैकेज नेम के साथ किसी ने पहले से डाल रखा होगा तो आपको पब्लिश नहीं होगा आपका प्रोजेक्ट, ठीक है ना। इस फिर से वही आपको स्टेप चलना पड़ेगा। इस पर क्लिक कीजिए, कॉम्पैक्ट मिडल पैकेज पे क्लिक कीजिए, ये पूरा प्रोजेक्ट एक ही हो जाएगा। ये काम हमारा हो गया। इसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, क्लीन कर लेना एक बार प्रोजेक्ट को, ठीक है ना। ये बिल्ड में जाकर क्लीन प्रोजेक्ट, क्लीन प्रोजेक्ट हो जाने के बाद एक बार फाइल में जाना और फाइल में जाने के बाद आप करना इनवैलिड कैशेज एंड रिस्टार्ट, ये रहा। ये ऑप्शन क्लिक करने के बाद कर लेना, रिस्टार्ट पूछेगा, आप कर लेना, मैं नहीं कर रहा वरना वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, फिर ये ओपन होगा, ठीक है ना। और इसके बाद अब अगला स्टेप जो होगा वो हो गया ग्राफिक, स्प्लैश स्क्रीन और साउंड्स कैसे बदलना है आपको, ग्राफिक्स कैसे बदलना है, स्प्लैश स्क्रीन कैसे बदलनी है, साउंड्स वगैरह, ठीक है ना। अब इसके लिए आपको जाना है रिसोर्स में, सॉरी आपको एसेट्स में जाना, इमेज में जाना, और ये सारी इमेजेस हैं आपकी, ठीक है ना, जितनी भी हैं। ये देखिए, ये देखिए इमेज है, ये डाइस की इमेज, और ये पता नहीं क्या है, ये देखिए ये बैकग्राउंड, ठीक है ना, ये इमेजेस हैं, ठीक है। इसको चेंज कर लेना। ये चेंज कैसे होंगी बताता हूँ। आप यहाँ से मत करना, आप क्या करना, इमेज पर क्लिक करना और राइट क्लिक कर देना। राइट क्लिक करने के बाद शो इन एक्सप्लोरर, इसमें जाना और ये इमेज का फोल्डर आ गया, इसके अंदर सारी इमेजेस हैं, ठीक है ना। ये चेंज कर लेना यहाँ पे, ठीक है। इसी तरह मैं आपको दिखाता हूँ, इसको बंद कर देता हूँ इमेज को। इसी तरह मैं आपको दिखाता हूँ साउंड कैसे चेंज करनी है। ये साउंड है, ठीक है ना, ये वाली सारी साउंड है। इसको भी इसी तरह से राइट क्लिक करना और शो इन एक्सप्लोरर में, और ये साउंड अपने हिसाब से चेंज कर लेना। ये रहा, ठीक है ना। ये साउंड वाली है, जैसे बैकग्राउंड म्यूजिक हो या डाइस का चलने के लिए हो। आप खुद ही आप पहले ना प्रोजेक्ट को रन कर के देख लेना एक बार, साउंड का पता लग जाएगा। इसको भी बंद करते हैं और इसको भी, साउंड को भी बंद करते हैं, ठीक है ना। स्प्लैश स्क्रीन के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, स्प्लैश स्क्रीन के लिए आपको यहाँ पर एक, जैसे कि मैं दिखाता हूँ, ड्रॉएबल में है क्या स्क्रीन, हाँ ये रहा स्प्लैश स्क्रीन। इसको कैसे चेंज करोगे, ड्रॉएबल में वही same step, show in explorer, और ये रहा आपका, यहाँ पर चेंज कर लेना। ये बड़ी स्क्रीन का है, इसका रिजोल्यूशन अलग होगा, इसका अलग होगा, सबका अलग अलग है। ये पाँच एक दो तीन चार पाँच छः, छः इमेज बनाना अलग अलग रेजोल्यूशन की, रेजोल्यूशन आप इससे ही चेक कर लेना। चलिए मैं अगला स्टेप दिखाता हूँ आपको, एड्स कैसे चेंज करना है। एड्स, ठीक है ना, इसको बंद कर लेता हूँ। एड्स, एड्स के लिए आपको कहाँ पर जाना है, एड्स के लिए आपको जाना है एसेट्स के अंदर, ठीक। एसेट्स के अंदर हुक्स में जाना है, ये रहा हुक्स, ठीक है ना। इसके अंदर ये आपके पास ये बैनर आईडी का ऐड का है, ठीक है ना, ये आईडी, ये डेमो के डेमो है, आप अपनी डाल लेना, और ये इंडस्ट्रियल ऐड, ठीक है ना, ये दोनों है, ये भी हो गया।
अब इसके बाद चेंज आपको क्या करना है, आपको इसके बाद चेंज करना है मैनिफेस्ट में जाना आप, ठीक है ना। मैनिफेस्ट में जाने के बाद आपको एक चीज़ और करना है, कहाँ है कहाँ है कहाँ, ये रहा। आप ये ये चेंज कर लेना है, आईडी है एप्लीकेशन की आईडी, यानी कि जब आप इंटरशियल और बैनर ऐड बनाओगे ना तो एक ऐप क्रिएट करनी पड़ेगी, उसकी ये आईडी है, ठीक है ना। ये भी चेंज कर लेना। ये हो गया आपका ऐड का, ठीक है ना। अब इसके बाद क्या करोगे, आइकन चेंज करना है, आइकन, ठीक है ना। आइकन कैसे चेंज होंगे, आइकन आपके होंगे ये रहे, मिप मैप में जाना और ये सारे आइकन यहाँ पर हैं छोटे छोटे, ठीक है ना। ये वाले आइकन है जो आपकी ऐप इंस्टॉल होती है ना वहाँ पर, ठीक है ना। इसको भी सेम प्रोसीजर, राइट क्लिक करना, शो एक्सप्लोरर, यहाँ पे आपके पास आइकन आ गया। इसको एक बैक कर लेना, यानी कि बैक यहाँ से कर लेना रिसोर्स। ये सारे मिप मैप जितने भी फोल्डर है ना मिप मैप पे, ये सारे छोटे छोटे अलग अलग रिजोल्यूशन के आइकन है, यहाँ से चेंज कर लेना। चलिए अगला स्टेप है चेंज ऐप का नेम, ठीक है ना। ऐप का नेम चेंज कैसे करना है, आपको वैल्यूज़ में जाना है और स्ट्रिंग में जाना है। स्ट्रिंग में जाने के बाद ये जो ये है ना, ये गेम वाला, इसकी जगह आप कुछ भी लिख देना, ठीक है ना, जो मर्जी, Farzi Code, ये ये ऐप का नेम है, ठीक है ना, जो आपका इंस्टॉल करोगे तब आएगा, ठीक है ना। इसके बाद आप क्या करोगे, अगला step change name game and description and email. कैसे चेंज करना है, नेम गेम, डिस्क्रिप्शन और ईमेल। आपको इसके लिए रिसोर्स में जाना है, ठीक है ना। रिसोर्स में जाने के बाद आपको क्या करना है, एक्सएमएल में जाना और कॉन्फ़िग में जाना, ठीक है ना। अब इसमें क्या करना, आप ये रहा, पहले तो ये चेंज कर लेना, ठीक है ना। इसके बाद डिस्क्रिप्शन चेंज कर लेना, ये ग्रेट गेम कुछ भी लिखना हो थोड़ा बड़ा सा, ठीक है ना। उसके बाद ईमेल आईडी चेंज कर लेना, वो ये रही, ये रही, ठीक है ना, ये चेंज कर लेना है, ठीक। अब इसके बाद मैं आपको और बताता हूँ, इसके बाद क्या करना है आपको, वर्जन नेम कहाँ गया कहाँ गया वर्जन, हाँ ये रहा, ये चेंज कर लेना, one point zero point zero या कुछ भी लिख देना, ठीक है ना। और इसके बाद इसमें इसमें कुछ भी नहीं बचता है, और मैं आगे बताता हूँ। फायरबेस जेसन की फाइल चेंज कर लेना, ठीक है ना। फायरबेस जेसन, जैसे कि एंड्रॉयड है ना, प्रोजेक्ट में जाओ, यहाँ पर प्रोजेक्ट में जाओ और यहाँ पर एक जेसन फाइल होगी एंड्रॉयड, उसकी ऐप के अंदर ये रही, ये चेंज कर लेना। ये चेंज कहाँ से होगी मैं फिर बता देता हूँ। इसमें प्रोजेक्ट, ये पहले तो एंड्रॉयड होगा, एंड्रॉयड होगा ना, आप प्रोजेक्ट में चेंज कर लेना, मतलब क्लिक कर लेना। उसके बाद आप इस ऐप के ऊपर क्लिक करने के बाद राइट क्लिक करना और फिर वही चीज़ शो इन एक्सप्लोरर, आपको यहाँ पर एक जेसन की फाइल मिल जाएगी, इसको ओपन करना, ये रही जेसन की फाइल। कैसे क्रिएट होती है, ये फायरबेस की फाइल है, ठीक है ना। ये स्टेप मैं आपको बता दूंगा, लेकिन ये बहुत ईजी है, जिसे एंड्रॉइड स्टूडियो थोड़ा आता होगा वो क्रिएट कर लेंगे, अदरवाइज यूट्यूब पर बहुत वीडियो पड़ी है। अगर आप रिक्वेस्ट दोगे कमेंट में तो मैं आपको बता भी दूंगा कैसे क्रिएट होती है, ठीक है ना। अब अगला स्टेप है, इसको वापस एंड्रॉयड पर कर लेते हैं। अगला स्टेप क्या करोगे, वैसे तो पूरा मैंने प्रोजेक्ट बता दिया है, बस यही सब करना है, लेकिन फिर भी मैं आपको G D P R I D, publisher I D वगैरह ये चेंज कर लेना, ठीक है ना। ये कहाँ पर मिलेगी, यहाँ पे जाना, यहाँ पे जाना, मेन एक्टिविटी में चले आना, ठीक है ना। मेन एक्टिविटी में जाने के बाद आपको यहाँ पे जाना है, ये रहा, ये पब्लिशर आईडी है, ठीक है ना, ये चेंज कर लेना। और यू आर एल वगैरह, प्राइवेसी पॉलिसी का यू आर एल चेंज करना हो वो भी इसी के अंदर मिलेगा, देखना अभी दिखाता हूँ, यहीं कहीं होगा प्राइवेसी पॉलिसी का यू आर एल, ये देखिए ये रहा, ठीक है ना। ये प्राइवेसी पॉलिसी का यू आर एल ज़रूर देना है आपको, यू आर एल मतलब प्राइवेसी पॉलिसी लिखनी ज़रूर है गेम के बारे में, ठीक है ना। वो वेबसाइट पर एक एच टी एम एल का पेज बना लेना, लिख देना। तो दोस्तों ये था पूरा प्रोजेक्ट लूडो किंग जैसा ही लूडो का। तो दोस्तों अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें और शेयर ज़रूर करें, ठीक है ना। और प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक मिलेंगे तो मेरा हौसला बढ़ेगा और मैं आगे आपको और प्रोजेक्ट दूंगा। तो चलिए इस वीडियो को लंबी हो गई है काफ़ी, क्योंकि सब कुछ बताया मैंने, यहीं समाप्त करता हूँ मैं। एक नए प्रोजेक्ट के साथ नेक्स्ट टाइम आऊँगा, शायद प्लगइन लेकर आऊँ या फिर प्रोजेक्ट भी हो सकता है एंड्रॉयड का, ठीक है ना। चलिए इस इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। Thank you, thanks for watching.